Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, doctor Baba Saheb Ambedkar open university के चैतन्य स्टूडियो से मैं डॉक्टर गिरीश बंजारा आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम प्रथम वर्ष बीए के प्रश्न पत्र नंबर 102 के अंतर्गत खंड दो इकाई सात अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की कविताओं का पाठ विश्लेषण करेंगे। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की कविताओं का पाठ विश्लेषण करने से पहले उसके अंदर उसकी रूपरेखा को हम एक बार देख लेते हैं। तो रूपरेखा के अंतर्गत इस इकाई के उद्देश्य, प्रस्तावना, कवि परिचय, एक बूंद कविता का पाठ और भावार्थ, सरिता कविता का पाठ और भावार्थ और अंत में उसके सार बिंदुओं पर प्रकाश डालेंगे। अब सबसे पहले हम इस इकाई के उद्देश्यों की बात कर लेते हैं। तो हम इस इकाई के अंदर हरिऔध जी की दो महत्वपूर्ण कविता सरिता और एक बूंद कविता का पाठ और उसके उसका भावार्थ हम स्पष्ट करेंगे। तो उन कविताओं में हमें क्या जानना है, इस इकाई के अंदर हमें किन किन मुद्दों की बात करनी है, ये हम एक बार यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहले हरिऔध जी का जीवन परिचय, उनका लेखन कार्य तथा उनको मिलने वाले पुरस्कारों की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। उसके बाद उनके साहित्य की काव्यगत विशेषताओं को जान सकेंगे और उनकी कविता एक बूंद और सरिता का पाठ और विश्लेषण पढ़ और समझ सकेंगे। तो इस प्रकार हम इतने सारे मुद्दों की चर्चा इस इकाई के अंदर हम करेंगे। अब सबसे पहले हम अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी का साहित्यिक परिचय हम एक बार यहाँ देख लेते हैं। तो इनके प्रमुख काव्य संग्रह है प्रिय प्रवास 1914, प्रश्न सुन 1925, चुभते चौपते 1932, रस कलश तथा वैदेही वनवास 1940 आदि इनके और भी काव्य संग्रह है।
उपन्यासों में इनका ठेठ हिंदी का ठाट अठारह सौ निन्यानवे, अधखिला फूल उन्नीस सौ सात। इनके नाटक है प्रद्युमन विजय अठारह सौ तिरानवे, रुक्मणी विजय अठारह सौ चौरानवे। इनके और भी काव्य संग्रह, उपन्यास और नाटक है, लेकिन हमने यहाँ जिसकी चर्चा की है ये इनके प्रमुख इनकी काव्यकृतियाँ हैं। अब हम हरिऔध जी का परिचय यहाँ पर देख लेते हैं एक बार। तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हरिऔध जी का जन्म 15 अप्रैल अठारह सौ पैंसठ को उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले के निजामाबाद में हुआ था। उनके पिता का नाम पंडित भोलानाथ उपाध्याय था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा आजमगढ़ और निजामाबाद में हुई। अठारह सौ चौरासी में निजामाबाद के मिडिल स्कूल से मिडिल स्कूल के अंदर वो अध्यापक हुए। उन्नीस सौ पिस्तालीस ई में निजामाबाद में इनका देहांत हो गया। तो हमने अभी उनका परिचय और उनका साहित्यिक परिचय देखा। अब आगे आते हैं हम उनकी जो कविताएं हैं सरिता और एक बूंद, उन दोनों कविताओं का पाठ विश्लेषण करेंगे और उसकी व्याख्या तथा उसके भावार्थ पर हम प्रकाश डालेंगे। तो सबसे पहले उनकी एक बूंद कविता का हम पठन करेंगे। तो आइए हम इस कविता का पठन करते हैं। एक बूंद जो निकलकर बादलों की गोद से थी, अभी एक बूंद कुछ आगे बढ़ी, सोचने फिर फिर वही मन में लगी, आहा क्यों घर छोड़कर मैं यूँ बढ़ी। देव मेरे भाग्य में है क्या बता, मैं बचूँगी या मिलूँगी धूल में, जा जलूँगी गिर अंगारों पर किसी, चू पड़ूँगी या कमल के फूल में। बह गई उस काल कुछ ऐसी हवा, वह समुंदर और आई अनमनी। एक सुंदर सीप का मुख था खुला, वह उसी में जा गिरी और मोती बनी। लोग यूँ ही है झिकझिकाते सोचते, जबकि उनको छोड़ना पड़ता है घर, किंतु घर का छोड़ना अक्सर उन्हें बूंद लो कुछ और ही देता है कर। तो यहाँ हमने हरिऔध जी की कविता एक बूंद का पाठ किया।
अब हम इस कविता के भावार्थ पर हम प्रकाश डालते हैं। तो ये जो कविता है एक बूंद के अंदर हरिऔध जी ने मानवीय मूल्यों को भी शामिल कर दिया है। एक बूंद के माध्यम से मानव के जीवन की भी यहाँ पर बात कही है। मानवीय संवेदना को भी यहाँ पर उन्होंने प्रकट किया है। वो एक बूंद कविता के माध्यम से समझाना चाहते हैं कि इंसान को अपना जीवन दूसरों के काम में ही लगाना चाहिए। उसका काम ही है, उसके जीवन का अर्थ ही है लोगों की सेवा करना, जन जन की सेवा करना। अगर हमारा जीवन किसी और के काम नहीं आ सकता है तो वह व्यर्थ है। और इंसान को सारी मुश्किलों का सामना करते हुए भी उसे अपना जीवन सार्थक बनाना पड़ता है, तभी उसका जीवन अच्छा बनता है, उसका जीवन सही में एक सार्थक बन जाता है। तो एक बूंद कविता के माध्यम से कवि ने यही बताया है कि एक बूंद जो बादलों से निकलकर धरती पर आती है और धरती पर आकर धरती को हरा भरा कर देती है, तो वैसे ही इंसान को भी अपने जीवन के माध्यम से दूसरों को खुशहाल करना है, दूसरों के जीवन में खुशहाली लाना है। यहाँ पर बूंद, जब बूंद बादलों से निकलती है तो उसे बहुत दुख होता है कि मैं अपनों को छोड़कर मैं ज़मीन पर जा रही हूँ। बूंद को अपनों अपनों का साथ छोड़कर बहुत दुख होता है। वो नहीं चाहती है कि वो अपनों को छोड़कर नीचे जाए, लेकिन बूंद वहाँ से निकलती है और उसे पता है कि उसका आगे क्या होगा। उसे यह तक नहीं पता है कि वो कहाँ कहाँ गिरेगी, वह उसका इसकी स्थिति क्या होगी, उसे कुछ नहीं पता है। इसलिए कवि कहता है कि जो निकलकर बादलों की गोद से थी अभी एक बूंद कुछ आगे बढ़ी, यानी बूंद जैसे ही बादलों को छोड़कर आगे निकलती है तो सोचने फिर फिर यही मन में लगी, वह अपने मन में बार बार सोचने लगती है कि आह क्यों घर छोड़कर मैं यूँ आगे बढ़ी, कि मैं अपना घर छोड़कर अपनों को छोड़कर क्यों आगे बढ़ रही हूँ। देव मेरे भाग्य में है क्या बता। वह भगवान से पूछती है कि उसके भाग्य में क्या है, वो घर छोड़कर तो आगे निकल गई है, लेकिन उसके भाग्य में है क्या।
मैं बचूँगी या मिलूँगी धूल में। वो बताती है कि वो उसका जीवन घर छोड़कर आगे निकल गई है, बादलों को छोड़कर निकल गई है, तो क्या वह बचेगी या धूल में मिल जाएगी? या जलूँगी गिर अंगारों पर किसी, या वो किसी अंगारों पर गिर के उसका जीवन नष्ट कर देगी, या चू पड़ूँगी या कमल के फूल में, या फिर वो कमल के फूल के ऊपर अपना बूंद को वो गिरेगी। ये सारी कल्पनाएँ जब बूंद बादलों को छोड़कर निकलती है, तब ये सारे इसके अंदर, उसके मन के अंदर ये सारे प्रश्न होते हैं। तभी अचानक जैसे ही बूंद रास्ते में होती है तो एक जोर से समुद्र से एक हवा आती है और उस बूंद को वहाँ से दूर ले जाती है। बह गई उस काल कुछ ऐसी हवा, वह समुद्र और आई अनमनी। एक समुद्र शिप का मुंह खुला था। जब जोर से हवा आई समुद्र की तो वह बूंद वहाँ से उड़कर समुद्र के किनारे या समुद्र के बीच में चली गई। वहीं एक शिप का मुंह खुला था और वह बूंद उसी शिप के मुंह में जाकर गिर गई। अब कवि यहाँ पर यह बताना चाहता है कि जब बूंद अपना घर छोड़कर चली थी, बादलों को छोड़कर चली थी, तब उसे नहीं पता था कि उसका क्या होगा, लेकिन हुआ क्या, वह जाकर गिरी समुद्र में, जो सीप होता है उसके अंदर, और क्या बन गई, मोती बन गई। तो जब इंसान अच्छे लोगों के संगत में आता है, साधु संतों के लोगों के संपर्क में आता है, तो उसका जीवन सार्थक कर देता है, उसका मूल्य बढ़ा देता है। एक बूंद की कीमत कुछ नहीं होती है, लेकिन वह सीप में गिर गई तो वह मोती बन गई और मोती की कीमत बहुत अधिक होती है। तो जब इंसान भी अपना घर छोड़कर कुछ करने के लिए निकलता है, तब उसके सामने परेशानियां बहुत सारी होती है। लेकिन जब वो अच्छे लोगों के संपर्क में आता है, साधु संतों के संपर्क में आता है, तो वह अच्छे राह पर चलने लगता है और उसका जीवन धन्य हो जाता है। लोग यूं ही झिझकते सोचते हैं, जबकि उनको छोड़ना पड़ता है घर, किंतु घर का छोड़ना अक्सर उन्हें बूंद ले कुछ और ही देता है कर। यानी इंसान को घर छोड़े बिना कुछ हासिल नहीं हो सकता है। अगर बूंद भी बादलों में ही रहती, अगर नीचे नहीं आती तो वो मोती नहीं बनती। अगर बूंद बादलों में ही रहती, ज़मीन पर नहीं आती, तो ज़मीन हरी भरी नहीं होती।
तो अगर जीवन के अंदर कुछ करना है, कुछ बड़ा हासिल करना है, तो हमें बिना डरे आगे निकलना ही पड़ेगा। अगर अगर आगे हम नहीं निकलेंगे, घर नहीं छोड़ेंगे, तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। यही इसी कविता में लेखक ने एक बूंद कविता के माध्यम से मानवीय मूल्यों पर प्रहार किया है। उन्होंने बताया है कि जिस प्रकार एक बूंद बादलों को छोड़कर जमीन पर आती है और अपना मूल्य बढ़ा देती है, वैसे ही इंसान को अपना घर छोड़ने पर, अच्छे लोगों के संपर्क में आने पर उनका जीवन अच्छा और सार्थक बन जाता है। तो ये हुआ एक बूंद कविता का पाठ और उसकी व्याख्या। अब हम आते हैं उन्हीं की, हरिऔध जी की दूसरी कविता है सरिता। तो सरिता कविता का भी हम पाठ करेंगे, फिर उसकी हम व्याख्या करेंगे। सरिता, किसे खोजने निकल पड़ी हो, जाती हो तुम कहाँ चली, ढली रंगतों में हो किसकी, तुम्हें छल क्यों कौन छली, क्यों दिन रात अधीर बनी सी पड़ी धरा पर रहती हो, दुस्सह आत्म सित बात सब दिनों किस लिए सहती हो, कभी फैलने लगती हो क्यों, कृस्तन कभी दिखाती हो, अंग भंग कर कर क्यों आपे से बाहर हो जाती हो, कौन भीतर पीड़ाएं लहरें बन ऊपर आती है, क्यों टकराती ही फिरती है, क्यों कांपती दिखाती है, बहुत दूर जाना है तुमको, पड़े राह में रोड़े हैं, इस है सामने खाया गहरी। तो यहाँ पर सरित सरिता कविता, इस कविता के अंदर कवि हरिऔध जी ने ये बताना चाहा है कि व्यक्ति या इंसान जब कोई बड़ा काम करने के लिए आगे निकलता है तो उसके रास्ते में बहुत सारे रुकावट आते हैं, बहुत सारी समस्याएं आती है। लेकिन अगर उसने कुछ करने की ठान ली है, कुछ करना है उसे, उसका मनोबल दृढ़ है, तो वो उस काम को करके ही रहता है। और जब वो अच्छे लोगों के संपर्क में आता है तो वह उसका जीवन और भी अच्छा बना लेता है। एक कहानी हमें पता है दो तोते की, कि जब दो तोते अलग-अलग जगह चले जाते हैं, एक तोता साधु संतों के पास चला जाता है और एक तोता चोर गुंडों के पास चला जाता है। तब कुछ समय बाद जब जो तोता साधु संतों के पास गया है तो उसकी भाषा बहुत अच्छी होती है, वो अच्छी अच्छी बातें करता है, ज्ञान की बातें करता है, वेद शास्त्रों की बात करता है। और जो तोता चोर डाकुओं के पास गया है वो गाली गलौज की बातें करता है।
जब दोनों मिलते हैं तो दोनों मिलने पर जब दोनों एक दूसरे से बात करते हैं तो दोनों के अंदर बहुत अंतर होता है। तो हमें इस कहानी से यही ज्ञात होता है कि हम जो हैं, हम जिन लोगों के संपर्क में आते हैं, जिन लोगों के साथ में रहते हैं, उन लोगों का असर हमारे ऊपर होता ही है। तो हमें अच्छे लोगों के साथ में ही रहना चाहिए। तो इस कविता में भी यही बताया गया है कि हमें संघर्ष कर कर आगे बढ़ना है, अच्छे लोगों के संपर्क में आना है और अपने जीवन को धन्य करना है। किसे खोजने निकल पड़ी हो, जाती हो तुम कहाँ चली, ढंग रंगतों में हो किसकी, तुम्हें छल गयो कौन छली। मतलब यहाँ कवि यही बताना चाहता है कि आप जो राह में चल रही हो उस राह के अंदर बहुत सारी समस्या है, लेकिन आपको उन समस्याओं का सामना करते हुए भी आगे बढ़ते रहना चाहिए। अब हम हरिऔध जी की काव्यगत विशेषताएं, हमने उनकी दो कविताओं का पठन किया। पहली कविता है एक बूंद और दूसरी कविता है सरिता। अब इन दोनों काव्य का पठन करने के बाद, उनके भावार्थ को समझने के बाद, अब हम हरिऔध जी की जो काव्यगत विशेषता है, इनके काव्य में जो विशेषताएं देखने को मिलती है, उसकी हम चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले लोक सेवा की भावना। हरिऔध जी की काव्य विशेषताओं में उनकी सबसे पहली है लोक सेवा की भावना। तो हरिऔध जी ने प्रिय प्रवास में श्री कृष्ण को लोक रंजक रूप की अपेक्षा लोक रक्षक रूप को चित्रित करके उन्हें एक आदर्श के रूप में प्रस्तुत किया है। मतलब कृष्ण भगवान को एक मनोरंजन या एक ग्वाला ना बताकर लोक रक्षक के रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया है। दूसरा, वियोग वर्णन। जब श्री कृष्ण भगवान अपने कर्तव्य को समझते हुए गोकुल छोड़कर मथुरा चले जाते हैं तो उन्हें उनके बाद या उसके बाद कृष्ण के वियोग में राधा की विरह व्यथा का सुंदर चित्रण कवि ने प्रस्तुत किया है। अपने काव्यों के अंदर हरिऔध जी ने यह बताया है कि विरह वर्णन, वियोग वर्णन क्या होता है। तो जब श्री कृष्ण भगवान गोकुल छोड़कर मथुरा चले जाते हैं तो उसके पीछे जो राधा है, उसका जो उसकी वियोग की जो भावना है, वो सारी बातें हरिऔध जी ने वियोग वर्णन के अंदर अपने काव्य में की है। वात्सल्य वर्णन। अब राधा तो वियोग करती है, लेकिन उनकी जो माता है यशोदा, उनका भी वर्णन अपने काव्य में हरिऔध जी ने किया है। तो वात्सल्य वर्णन में पुत्र वियोग में माता यशोदा की व्यथा का अत्यंत ही सुंदर और मार्मिक चित्रण कवि ने प्रस्तुत किया है। आइए इन पंक्तियों के द्वारा हम देखते हैं कि प्रिय पति प्रिय पति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है? दुख जलधि निमग्न का सहारा कहाँ है? अब तक जिसको मैं देख कर जी सकी हूँ, वह हृदय हमारा नेत्र तारा कहाँ है? यानी यशोदा अपने पुत्र के वियोग में अपने पति से बातें कर रही है, अपना अपना वर्णन अपने पुत्र को याद कर रही है। आगे हम देखते हैं रस योजना। तो हरिऔध जी की रचनाओं में रस योजना को भी देखा जा सकता है। उनकी रचनाओं में श्रृंगार, वात्सल्य, करुण आदि रसों की सुंदर योजनाएँ दिखाई देती है। प्रकृति चित्रण। तो हरिऔध जी प्रकृति प्रेमी कवि थे तो उनकी कविताओं में प्रकृति का सजीव चित्रण देखने को मिलता है। उनकी प्रकृति प्राणियों के सुख दुख की भी भागीदारी है। छंद योजना। हरिऔध जी की रचनाओं में प्राचीन तथा नवीन सभी छंदों का सफल प्रयोग देखने को मिलता है, जैसे नंबर एक ग्रामीण छंद, नंबर दो उर्दू शैली के छंद, नंबर तीन रीतिकालीन छंद, नंबर चार संस्कृत साहित्य के छंद। सात नंबर अलंकार। हरिऔध जी की रचनाओं में अनुप्रास, यमक, उत्प्रेक्षा, रूपक, मानवीकरण आदि अलंकार अधिक देखने को मिलते हैं। आठ नंबर शैली योजना। तो हरिऔध जी अपनी शैली के खुद जन्मदाता थे। उनकी शैली में अनुप्रास की छटा, लंबे लंबे समास, मुहावरे की भरमार, तत्सम शब्दों की अधिकता के साथ साथ ओज माधुर्य और प्रसाद गुण की मौजूदगी से शैली प्रभावमयी और चमत्कारपूर्ण बन पड़ी है। भाषा। तो हरिऔध जी की भाषा पर, हरिऔध जी का भाषा पर अधिकार था, फिर वो चाहे गद्य हो या पद्य, दोनों में भाषा उनकी अनुगामी थी। तो आज हमने इस इकाई में हरिऔध जी की कविता एक बूंद और सरिता का पाठ विश्लेषण किया, उसकी व्याख्या की और उनके साथ साथ उसकी काव्यगत विशेषताओं पर हमने बात की है। आगे हम दूसरे लेक्चर के अंदर, दूसरी इकाई के अंदर हम और भी नए कवि को लेके आएंगे। नमस्कार।
स्वाध्यायः परमं तपः।